स्मृति ईरानी ने जो पीरियड्स को लेकर, पीरियड्स में छुट्टियों को लेकर बात कही है वो बेहद शर्मनाक है। स्मृति ईरानी मंत्री हैं महिला एवं बाल विकास की, और Manojjha जी के एक सवाल पर पीरियड्स पर छुट्टी मिलने की बात पर इन्होंने जिस तरह की बात कही वो बेहद शर्मनाक है। आज मैं कहीं नौकरी नहीं करती, लेकिन अगर मुझे वो दिन याद आते हैं जब मुझे ये तकलीफ होती थी और मैं काम कर रही होती थी, तो मेरा दिल दहल जाता है। और अगर किसी लड़की को पीरियड्स होते हैं तो लड़कों को तो नहीं होते हैं, तो क्योंकि पीरियड्स होते हैं इसलिए उनकी बराबरी करने के लिए उन्हें प्रूव करना पड़ेगा कि उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, वो काम कर सकती हैं। तो इससे ज़्यादा बेवकूफ़ी भरा बयान कोई दे ही नहीं सकता। और ये वक्तव्य इनका चाल चरित्र चेहरा दिखाता है, क्योंकि ये हमेशा से ही ऐसी बातें करती है। एक एक्ट्रेस, टीवी एक्ट्रेस जो है, जब मंत्री के पद पे पहुंचती हैं तो उनको शायद ये बात समझ में नहीं आती। और मैं ये सबके लिए नहीं कह रही हूँ, I am sure कि ऐसी बहुत सारी एक्ट्रेसेस होंगी जिस, जो इस तकलीफ को समझती होंगी। मैंने इस तकलीफ को सहा है। पीरियड्स के दो दिन पहले पेट फूल जाता था और दर्द धीरे-धीरे होने लगता था, और उसके बाद चार दिन तक दर्द होता रहता था, सात दिन तक पीरियड्स होते रहते थे और काम करने की हालत नहीं होती थी। स्कूल जाती थी पढ़ाने, साथ में सैनिटरी नैपकिन्स ले जाने पड़ते थे, क्योंकि स्कूल के दौरान तीन बार पक्का बदलने पड़ते थे। सुबह बदल के गई, फिर उसके बाद फ्रूट ब्रेक में बदला, फिर लंच टाइम पे बदला, फिर घर आई तो उसके बाद तो बस किसी तरह से सोई और बदला, और कोई काम नहीं कर पाती थी, लेकिन फिर भी करती थी। तो क्या ये मेरी कमजोरी हो गई? क्या मैं करना नहीं चाहती थी काम? तब भी करती थी। लेकिन जो पहला दिन होता था उस दिन इतनी तकलीफ होती थी, कई बार मैं क्लास छोड़ के बाहर आती थी, सिर्फ ये कहती थी कि मैं घर जा रही हूँ अपनी सीनियर्स को, और वो मुझे देख कर समझ जाते थे। आँख के नीचे काले गड्ढे, एकदम चेहरा ऐसा हुआ हुआ कि कितना दर्द होगा, ये आप नहीं समझ पाएंगे क्योंकि आपको नहीं होता, आपके घर में शायद किसी को नहीं होता, लेकिन जिसको दर्द हुआ होगा ना ये कभी, वो यही कहेगा कि किसी बेटी के साथ ऐसा ना हो और किसी भी बेटी को ऐसी हालत में काम ना करना पड़े। और इससे कोई किसी लड़के के बराबर नहीं हो जाता अगर इस दर्द को सह कर काम करे। ये दर्द एक लड़की को अगर होता है तो वो कैसे जीती है वो केवल वही समझ सकती है। और सिर्फ पीरियड्स नहीं होते, आपको लूज मोशंस भी हो जाते हैं, आपको बुखार भी हो जाता है, आपका बॉडी तपने लगता है। मैं किसी तरह से स्कूल से अपने घर तक पहुंचती थी, नल के शावर सब खोल के उसके नीचे बाथरूम में लेट जाती थी। इतनी तकलीफ होती थी। नहीं समझ पाएंगे आप लोग। और ये पूरा इकोसिस्टम सिर्फ इसलिए क्योंकि एक मंत्री ने गलत बात कह दी, इसलिए भड़बड़ा के लोगों को अटैक कर रहा है जो उनको इस बात के लिए सवाल पूछ रहा है। शर्मनाक है, बेहद तकलीफ देह है कि लड़कियों को आज भी न्याय नहीं मिलेगा क्योंकि भाजपा की सरकार है और स्मृति ईरानी जैसी एकदम बेवकूफ़ मंत्री है।